अनशन करने दे मिलॉर्ड। चीफ जस्टिस के पास अर्जी लेकर पहुंचा ट्रांसजेंडर एक्टिविस्ट। सीजेआई ने क्या सुनाया फैसला? सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस chandrachud जब से सीजेआई का पदभार संभाला है, चर्चा में बने हैं। सरकार की तानाशाही के खिलाफ मजबूती से खड़े हैं। ऐसे कई फैसले ने लोगों का दिल जीता है। जहां एक तरफ विपक्ष या आवाज, आलोचना की आवाज को मोदी सरकार दबाने की कोशिश कर रही है, वहीं चीफ जस्टिस chandrachud ऐसी आवाज़ों के साथ मजबूती के साथ खड़े हैं। सुप्रीम कोर्ट खुले तौर पर कह चुका है, अगर सरकार गलत करेगी, लोकतांत्रिक मूल्यों के साथ छेड़छाड़ करेगी तो उच्चतम न्यायालय हाथ पर हाथ धरे बैठे नहीं रहेगा। इस बीच मणिपुर के एक ट्रांसजेंडर एक्टिविस्ट cji chandrachud की पीठ में अर्जी लगाई, न्याय की गुहार मांगी। आखिर क्यों एक्टिविस्ट को सुप्रीम कोर्ट पहुंचना पड़ा? सुप्रीम कोर्ट ने क्या फैसला सुनाया? क्या वो फैसला सही है गलत? आपको पूरी कहानी बताएंगे। उससे पहले गुजारिश है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। आखिर कहानी क्या है? मणिपुर पुलिस ने दो मार्च को ट्रांसजेंडर एक्टिविस्ट थोंगम को आत्महत्या के प्रयास और समूह के बीच दुश्मनी को बढ़ावा देने के आरोप में गिरफ्तार किया, लेकिन पाँच मार्च को उसे रिहा कर दिया गया। उच्चतम न्यायालय ने एक तृतीय लिंग ट्रांसजेंडर एक्टिविस्ट को इस याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया है, जिसमें मणिपुर में जातीय झड़पों के विरुद्ध आमरण अनशन करने पर उसके खिलाफ दर्ज एफ I R को रद्द करने के निर्देश का अनुरोध किया गया था। प्रधान न्यायाधीश डी वाई chandrachud की अध्यक्षता वाले तीन सदस्यीय पीठ ने की थी। पीठ ने हालांकि एक्टिविस्ट मालेम थोंगम को अपनी शिकायतों के निवारण के लिए मणिपुर उच्च न्यायालय का रुख करने की छूट दे दी। पीठ में न्यायमूर्ति जे बी पारदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा भी शामिल थे। अनशन को लेकर सुप्रीम कोर्ट में लगाई अर्जी। पीठ ने कहा, याचिकाकर्ता को दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा चार सौ बिरासी के तहत अपने अधिकार क्षेत्र का प्रयोग करते हुए मणिपुर उच्च न्यायालय का रुख करने की छूट होगी, इसलिए हम भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के तहत इस याचिका पर विचार करने के इच्छुक नहीं हैं। थोंगम ने बाईस फरवरी को दिल्ली विश्वविद्यालय में अपनी भूख हड़ताल शुरू की। वो सत्ताईस फरवरी को दिल्ली से मणिपुर के लिए रवाना हुई, जहां उसने इम्फाल के कांगला पश्चिमी गेट पर अपनी भूख हड़ताल जारी रखी। मणिपुर पुलिस ने किया था गिरफ्तार। मणिपुर पुलिस ने दो मार्च को थोंगम को आत्महत्या के प्रयास और समूह के बीच दुश्मनी को बढ़ावा देने के आरोप में गिरफ्तार किया, लेकिन पाँच मार्च को उसे रिहा कर दिया गया। एक दिन बाद उसे सार्वजनिक स्थल पर विरोध करने के आरोप में फिर से गिरफ्तार किया गया। पिछले साल मई में उच्च न्यायालय के उस आदेश के बाद मणिपुर में हिंसा भड़क उठी थी, जिसमें राज्य सरकार को गैर आदिवासी मैती समुदाय को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने पर विचार करने का निर्देश दिया गया था। इस आदेश के कारण पूर्वोत्तर राज्य में बड़े पैमाने पर जातीय हिंसा हुई। पिछले साल तीन मई को बहुसंख्यक मैती समुदाय को एस टी दर्जा दिए जाने के विरोध में पहाड़ी जिलों में आदिवासी एकजुटता मार्च के आयोजन के बाद हिंसा भड़क उठी थी। हिंसा में अब तक एक सौ सत्तर से अधिक लोग मारे गए और सैकड़ों लोग घायल हुए हैं। मणिपुर में जो कुछ हुआ उसके लिए मोदी सरकार बैकफुट पर है। एक एक्टिविस्ट जो अपनी मांग को लेकर धरना प्रदर्शन कर रही है, उन्हें गिरफ्तार किया गया। सुप्रीम कोर्ट में अपनी मांग को लेकर पहुंची। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करने से इनकार कर दिया, लेकिन ये कहा आप हाईकोर्ट जाकर यह मांग कर सकते हैं। आपको क्या लगता है, सुप्रीम कोर्ट ने सही किया या गलत किया? इस खबर के बारे में आप क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।